नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। UP ANM 2800 grade pay को लेकर के बात करेंगे। एक लेटर आप सभी को देखने को मिला होगा, ये लेटर भले पुराना है लेकिन आप देखेंगे इस पर वर्तमान में स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जो भी जो भी जवाब लगाया गया है कोर्ट में, अभी कोर्ट की डेट लगी हुई थी कुछ दिन पहले और आप सभी जानते हैं कि स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जवाब लगा दिया गया है। इसके बाद फिर पिटिशनर की तरफ से रिज्वाइंडर लगाया जाएगा, जिसके लिए वन वीक का टाइम दिया गया है। आप सभी ने ये लेटर देख लिया होगा। अगर आप इसमें नीचे आएंगे तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सोलह एक दो हज़ार चौबीस की डेट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अट्ठारह को कोर्ट में डेट लगी थी और उस दिन का कोर्ट ऑर्डर भी आप सभी ने देखा है, जिसमें वन वीक का टाइम दिया गया है पिटिशनर के लिए, Prashant Dikshit and two others. तो प्रशांत जी की वो रीट्स है डबल नाइन सेवन फाइव और आप सभी जानते हैं कि उसके साथ में जो रिव्यू पिटीशन है स्वास्थ्य विभाग की तरफ से टू एट थ्री वाली, वो भी इसी के साथ कनेक्टेड है। और एक जो पुरानी रीट्स है जिसमें कोर्ट ऑर्डर हुआ था अट्ठाईस सौ ग्रेड पे के लिए two zero two double five वाला, तो वो भी इसी के साथ कनेक्टेड है। और अभी आगे डेट लगना बाकी है, लेकिन अभी जो डेट लगी हुई थी इसके पहले आप देखेंगे बाईस तारीख को भी, लेकिन उस दिन केस पास ओवर हुआ दिखा रहा है उसमें स्टेटस में। अभी आगे का केस स्टेटस हमने चेक नहीं किया, एक बार चेक कर लेंगे, जैसे भी डेट लगेगी आप सभी को बता दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पर इसी लेटर के बिहाफ पर जो भी जवाब लगाया गया है स्वास्थ्य विभाग की तरफ से, इसको थोड़ा सा यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे। और ये डेट आप सभी देख रहे होंगे, अट्ठारह को डेट लगी थी, सोलह एक दो हज़ार चौबीस की ये डेट है इस, इस लेटर पे। लेटर भले पुराना हो, क्योंकि जो ये मांग चल रही थी अट्ठाईस सौ ग्रेड पे की, ये मांग बहुत पहले से चल रही थी। उसमें शासन स्तर से कई बार वार्तालाप, कई बार बातचीत भी किया गया था। उसमें जब चीज़ें सहमति पूरी तरह से नहीं बन पाई थी, नहीं फैसला लिया जा सका था, उसमें कई सारे विसंगति या कई सारे उसमें दिक्कतें आ सकती हैं। जैसे आप देखेंगे जब प्रमोशन वाली बात आएगी, दो हज़ार ग्रेड पे पर जितने भी लोग होंगे तो अगला प्रमोशन अट्ठाईस सौ ग्रेड पे पर, और अट्ठाईस सौ पर होने के बाद अगला प्रमोशन बयालीस सौ ग्रेड पे पर। उस स्थिति में जितने भी पुराने स्वास्थ्य कार्यकर्ता होंगे जो प्रमोट हो चुके हैं, स्वास्थ्य पर्यवेक्षक बनाए जाते हैं, तो उसके बाद फिर बयालीस सौ ग्रेड पे पर उनको जितना भी उनका अतिरिक्त वेतन बनेगा फिर वो एरियर्स के रूप में सरकार को देना पड़ेगा। इसी तरह से अभी जिनका प्रमोशन, जिनके लिए अभी अट्ठाईस सौ ग्रेड पे आपके लिए हो जाएगा, तो यहाँ पर जो भी पुराने स्वास्थ्य कार्यकर्ता होंगे तो फिर इनके लिए वापस से जितना भी अतिरिक्त पेमेंट उनका बनेगा, फिर अतिरिक्त अतिरिक्त वेतन बनेगा, तो उसको फिर एरियर्स के रूप में भुगतान करना होगा। यानी कि कुल मिलाकर के जो अतिरिक्त वहन करना पड़ेगा सरकार को, राजस्व खर्च बढ़ेंगे। और बात सिर्फ यहीं तक नहीं, आप सभी जानते हैं कि एक जो भारत सरकार के द्वारा सेवा नियमावली बनाई गई थी, एक वर्षीय जो ट्रेनिंग का प्रावधान किया गया था पुरुष स्वास्थ्य कार्यकर्ता के लिए, उसमें एक विस्तृत पाठ्यक्रम भी दिया गया था, उसके लिए एक वर्ष में ही इनकी ट्रेनिंग कंप्लीट कराई जानी है। फिर वहाँ पर भी कई सारे जो दिक्कतें या जो भी तकनीकी समस्याएं आ रही हैं कि एक वर्ष का है तो फिर सेवा पूर्व प्रशिक्षण दो वर्ष का रहने पर ही अट्ठाईस सौ ग्रेड पे दिया जा सकेगा, जो अट्ठाईस सौ ग्रेड पे के लिए जो पुरानी नियमावली है। और वर्तमान में सेवा के बाद कोई भी प्रशिक्षण कराए जाने का प्रावधान नहीं है।
अब देखिए जी, जो भी रीट से पढ़ी है कमलदीप निराला जी वाली, तो पुरुष स्वास्थ्य कार्यकर्ता है। इसी तरह से प्रशांत दीक्षित जी वाली, ये भी पुरुष स्वास्थ्य कार्यकर्ता है। तो यहाँ पर ये प्रावधान उनके लिए भी किया जा सकता है कि सेवारत रहते हुए उनको एक वर्ष का प्रशिक्षण करवाया जाए और उसके बाद उनका वेतनमान 2800 ग्रेड पे पर कर दिया जाए। लेकिन ए एन एम बानवे बारह भर्ती की बात कर ले, जहाँ पर आप सभी दो वर्षीय डिप्लोमा आप लोगों ने कर रखा है, तो आपको तो 2800 ग्रेड पे पर वेतन मिलना लगभग तय हो चुका है। लेकिन जब तक ये शासन स्तर से ये चीज़ें बिल्कुल ग्राउंड लेवल पे आ नहीं जाती, यानी इसके लिए आदेश नहीं हो जाता है, तब तक हम सभी को थोड़ा सा इंतजार करना होगा। एक बार ये लेटर जल्दी से रीड कर लेते हैं और आगे आप सभी जानते हैं कि लोकसभा इलेक्शन होने वाला है, फिर वहाँ पर भी आप सभी की चुनावी ड्यूटी लगेगी और थोड़ा सा आपके बेसिक पे में इंक्रीमेंट को लेकर के भी बात करेंगे। और अगर 2800 ग्रेड पे पर वेतन बन जाता है तो फिर उसी बेसिक पे पर फिर आपके डीए भी बनेंगे, अदर अलाउंसेज भी आपके मिलेंगे। तो लगभग कितना इंक्रीमेंट कुल हो सकता है आपके वेतन में, इस पर बात करेंगे। थोड़ा सा ये लेटर हम लोग जल्दी जल्दी यहाँ पर रीड करने का प्रयास करेंगे। बाकी उम्मीद है आप सभी ने लेटर रीड कर लिया होगा। थोड़ा सा देखेंगे, बाकी जितनी भी चीज़ें थी इस लेटर के बारे में हमने ऑलरेडी आप सभी को बता दिया है लगभग दो से तीन मिनट के अंदर। एक बार यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को देख लेते हैं। आप देखेंगे एक दिसंबर 2011 के बाद से ये आदेश था कि 2000 ग्रेड पे पर वेतन दिया जाएगा स्वास्थ्य कार्यकर्ता को। फिर वेतन विसंगति के निराकरण के संबंध में आप देखेंगे कि 2016 में 2017 में जो भी पत्राचार हुआ है, जिसमें यह कहा गया था कि प्रमोशन के बाद 2800 ग्रेड पे होगा, स्वास्थ्य पर्यवेक्षक जब बन जाएंगे पुरुष या महिला, और अगर 2800 ग्रेड पे पर वर्तमान में है अगर, तो प्रमोशन के बाद 4200 ग्रेड पे होगा, जिसमें 2011 से अभी तक के एरियर का व्यय भारत राज्य सरकार पर आएगा। फिर आप देखेंगे स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला के दो वर्षीय सेवा पूर्व प्रशिक्षण की भांति स्वास्थ्य कार्यकर्ता पुरुष के वर्तमान निर्धारित एक वर्षीय सेवा पूर्व प्रशिक्षण को भी बढ़ाकर दो वर्ष किए जाने की मांग की जा रही है, क्योंकि यही तो इसमें एक रीजन बताया गया था कि हम किस वजह से नहीं दे पा रहे, लेकिन बाकी लोगों के लिए तो प्रावधान हो सकता है। आप देखेंगे एक भर्ती का विज्ञापन भी आया था 2015 के आसपास, तो उसमें आप देखेंगे आगे उस भर्ती को रद्द भी कर दिया गया था, तो दोबारा से उस भर्ती को बहाल करने की भी मांग की जा रही है। स्वास्थ्य कार्यकर्ता पुरुष के लिए वो भर्ती का विज्ञापन आया था। और आप सभी जानते हैं कि समान पद और समान वेतन की ये मांग है और इसी के आधार पर, समानता के आधार पर ये रेट से फाइल किया गया था कोर्ट में। अब जो पुरुष स्वास्थ्य कार्यकर्ता है, एक वर्षीय सेवा पूर्व प्रशिक्षण, यानी कि जो आपने पहले कोर्स किया होगा, ट्रेनिंग किया होगा, उसके बाद आप भर्ती में आपने रिक्रूटमेंट प्रोसेस में पार्टिसिपेट किया, वहाँ पे आपका सिलेक्शन हुआ, तो सेवा पूर्व प्रशिक्षण की बात यहाँ पर की जा रही है। और सेवा बाद प्रशिक्षण का कोई भी प्रावधान नहीं है, ये यहाँ पर इस लेटर के माध्यम से आप सभी को देखने को मिला होगा। तो आगे आप देखेंगे इसमें यदि स्वास्थ्य कार्यकर्ता पुरुष के पद हेतु वर्तमान निर्धारित एक वर्षीय सेवा पूर्व प्रशिक्षण को बढ़ाकर के दो वर्ष किए जाने का निर्णय लिया जाता है तो संगत सेवा नियमावली 2018 में स्वास्थ्य कार्यकर्ता पुरुष के प्रावधानित एक वर्षीय सेवा पूर्व प्रशिक्षण के नियम में संशोधन किया जाना होगा, जिसके पश्चात ही दो वर्ष सेवा पूर्व प्रशिक्षण प्राप्त अभ्यर्थियों को सेवा में नियुक्ति प्रदान की जा सकेगी। क्योंकि वर्तमान में सेवा नियमावली 2018 में स्वास्थ्य कार्यकर्ता पुरुष में एक वर्षीय सेवा पूर्व प्रशिक्षण प्राप्त अभ्यर्थियों को ही नियुक्ति प्रदान करना प्रावधानित है। अब देखिए, एक रीट से बहुत पहले की और फाइल हो रखी है, उसकी भी बात यहाँ पर की गई है कि यानी वहाँ पर भी माननीय न्यायालय की अवमानना न हो। यदि प्रश्नगत प्रशिक्षण अवधि भविष्य में नियुक्ति में सीधी भर्ती या मृतक आश्रित के रूप में नियुक्त होने वाले अभ्यर्थियों के लिए बढ़ाने का निर्णय होता है तो विभाग के अधीन दिनांक एक दिसंबर 2011 से नियुक्त स्वास्थ्य कार्यकर्ता पुरुष या फिर महिला के वेतन विसंगति का निराकरण नहीं हो पाएगा, क्योंकि संगत सेवा नियमावली 2018 में अभी ऐसा कोई नियम प्रावधानित नहीं है कि सेवा काल में रहते हुए कार्मिकों को अतिरिक्त एक वर्ष का सेवाकालीन प्रशिक्षण प्रदान किया जाए। यानी इसके लिए 2018 वाले नियमावली में भी संशोधन करना होगा। फिर आप देखेंगे स्वास्थ्य कार्यकर्ता पुरुष के वर्तमान में रिक्त सात हज़ार चार सौ इकहत्तर पदों पर भर्ती के अंतर्गत कई विगत विगत कई वर्षों से मृतक आश्रित नियुक्ति को छोड़कर कोई भी भर्ती नहीं की गई है। और आप देखेंगे जन सामान्य के हित के दृष्टिगत उक्त पदों पर यथाशीघ्र भर्ती की जा रही है तो महानिदेशालय द्वारा संगत प्रशिक्षण अनुदेश 2007 यथा संशोधित 2012 तथा संगत सेवा नियमावली 2018 के प्राविधानानुसार 116 अतिरिक्त प्रशिक्षण केंद्र अधिकृत किए जाने का प्रस्ताव एवं आख्याय शासन को समय समय पर प्रेषित किए जाते रहे हैं। यदि प्रशिक्षण अवधि को एक वर्ष से बढ़ाकर दो वर्ष किया जाता है तो भर्ती कर प्रशिक्षण प्राप्त अभ्यर्थी प्राप्त होने में दोगुना समय लगेगा तथा प्रशिक्षण कराने में दोगुना व्यय भार भी आएगा। अब यहाँ पर देखिए जो INC Indian nursing council act 1974 के प्रावधानों के अनुसार इंडियन नर्सिंग काउंसिल द्वारा पाठ्यक्रम की बात कर लें, अवधि की बात कर लें, इन सभी का निर्धारण किया जाता है। और प्रदेश के भीतर स्वास्थ्य कार्यकर्ता पुरुष का प्रशिक्षण पाठ्यक्रम वर्ष उन्नीस सौ छियासी उन्नीस सौ छियासी में निर्धारित हुआ है। प्रशिक्षण की अवधि का निर्धारण राज्य सरकार द्वारा समय समय पर किया जाता है तथा प्रशिक्षण उपरांत पंजीकरण आदि की कोई व्यवस्था नहीं है। भारत सरकार द्वारा वर्ष 2010 में उक्त पदों के समान पद हेतु प्रशिक्षण पाठ्यक्रम अवधि आदि का निर्धारण किया गया है, जिसमें पद के कार्य एवं दायित्व तथा एक वर्ष के प्रशिक्षण हेतु अति विस्तृत पाठ्यक्रम निर्धारित किया गया है। महानिदेशालय द्वारा उक्त तथ्यों के दृष्टिगत समिति के माध्यम से विचार करते हुए यह निर्णय लिया गया था कि उक्त प्रशिक्षण अवधि को दो वर्ष न बढ़ाकर एक वर्ष के प्रशिक्षण को ही विभागीय कार्यक्रमों के आलोक में प्रशिक्षण या पाठ्यक्रम को तदनुसार अद्यतन समर्थ या उन्नयन किया जाना ही उचित होगा। यदि उचित हो तो प्रशिक्षण की क्षमता को बढ़ाकर दिया जाए ताकि अतिरिक्त अभ्यर्थियों को प्रशिक्षण प्रदान कर नियुक्ति दी जा सके। इस निर्णय का पत्र महानिदेशालय द्वारा अपने पत्र दिनांक 25 आठ 2017 के माध्यम से शासन को प्रेषित किया गया था।
अब आगे देखिए आप सभी, कुछ वित्तीय समस्याएं आ रही हैं, कुछ प्रशासनिक समस्याएं आ रही हैं और कुछ विधिक समस्याएं भी आ रही हैं। यदि प्रशिक्षण अवधि बढ़ाकर दो वर्ष किया जाता है तो शैक्षिक योग्यता दो वर्षीय डिप्लोमा या डिग्री निर्धारित होने पर कार्मिकों द्वारा वेतनमान का ग्रेड पे रुपये अट्ठाईस सौ की मांग की जाएगी, जिससे वेतनमान तथा पूर्व से कार्यरत कार्मिकों को वेतनमान के साथ ही एरियर का भुगतान किया जाना होगा, जिससे राज्य सरकार पर व्यय भार आएगा। प्रशिक्षण को बढ़ाने पर प्रशिक्षण व्यय भी दोगुना हो जाएगा। विधिक बिंदु अगर आप यहाँ पर देखेंगे, 2012 में सीधी भर्ती हेतु प्रकाशित विज्ञापन के क्रम में विभाग द्वारा वर्ष 2015 में परीक्षा संपन्न कराई गई थी। फिर प्रक्रिया को शासन द्वारा अपने आदेश दिनांक दो पाँच दो हज़ार अठारह द्वारा निरस्त किया जा चुका है। वर्तमान में कतिपय अभ्यर्थियों द्वारा शासन के उक्त निरस्तीकरण आदेश को चैलेंज करते हुए स्वास्थ्य कार्यकर्ता पुरुष के पदों को शीघ्र भरने हेतु माननीय उच्च न्यायालय लखनऊ में रीट संख्या यहाँ पर दी गई है। तो ये भी एक याचिका पड़ी हुई है जो कि विचाराधीन है। अतः माननीय उच्च न्यायालय में शासन का उक्त परीक्षा प्रक्रिया निरस्तीकरण आदेश दिनांक दो पाँच दो हज़ार अठारह विचाराधीन है। अतः यदि विभाग द्वारा प्रशिक्षण अवधि को इस मध्य बढ़ाकर दो वर्ष किया जाता है एवं यदि माननीय उच्च न्यायालय द्वारा शासन के उक्त परीक्षा प्रक्रिया निरस्तीकरण आदेश दिनांक दो पाँच दो हज़ार अठारह को स्थगित या निरस्त करते हुए वर्ष 2015 में कराई गई परीक्षा के आधार पर ही परीक्षा फल घोषित किए जाने के आदेश पारित किए जाते हैं तो भर्ती प्रक्रिया के मध्य विज्ञापन की शर्तों में दो वर्ष सेवा पूर्व प्रशिक्षण निर्धारित नहीं किया जा सकेगा। यानी देखिए इसमें कई तरह की समस्याएं आ रही हैं और ये देखिए पुरानी रीट से इसमें भी देखना पड़ेगा कि इसमें वर्तमान में क्या इसका स्टेटस है। एक तरफ आप देखेंगे कि स्वास्थ्य पुरुष और स्वास्थ्य महिला कार्यकर्ता समान कार्य है तो समान वेतन मिलना चाहिए, लेकिन आप देखेंगे कि जो बानवे बारह की भर्ती की गई है सभी महिलाएं सभी फीमेल हैं और सभी दो वर्षीय डिप्लोमा प्रशिक्षण प्राप्त स्वास्थ्य कार्यकर्ता है। इसके बावजूद आप सभी को भी 2000 ग्रेड पे पर वेतन नहीं दिया जाना चाहिए, लेकिन 2000 ग्रेड पे पर ही आपको वेतन दिया जा रहा है। और यहाँ पर जो पुरुष स्वास्थ्य कार्यकर्ता, देखिए गलती इनकी भी नहीं है, प्रशिक्षण भले इनका एक वर्ष का हो लेकिन कार्य समान कर रहे हैं तो इनको भी 2800 ग्रेड पे पर वेतन मिलना चाहिए। लेकिन आप देखेंगे कई सारी इसमें विधिक समस्याएं भी आ रही हैं। वित्तीय समस्या है कि अतिरिक्त जो एरियर्स के रूप में भुगतान करना होगा सरकार को, बस वही समस्या है। कुछ प्रशास कुछ प्रशासनिक समस्याएं भी आ रही है। एक पुरानी भर्ती का विज्ञापन भी निकाला गया था। अब देखिए यहाँ पर जो भी रिव्यू पिटीशन फाइल किया गया था सरकार के द्वारा, स्वास्थ्य विभाग के द्वारा, उसमें ये जवाब लगाया गया है। अब देखना ये होगा कि एक बार पिटिशनर की तरफ से क्या रिजॉइंडर आता है उनके अधिवक्ता के माध्यम से, उसके बाद फिर अगले डेट पर सुनवाई हो तो ही चीज़ें क्लियर हो पाएंगी। लेकिन यहाँ पर कुल मिलाकर के जितने भी दो वर्षीय प्रशिक्षण प्राप्त स्वास्थ्य कर, कर, कार्यकर्ता है आप सभी, जिसमें नवचयनित भी है आप सभी बानवे बारह भर्ती वाले और जितने भी पुराने होंगे, तो आप सभी को 2800 ग्रेड पे पर ही वेतन मिलना चाहिए। और प्रमोशन के पश्चात फिर बयालीस सौ ग्रेड पे पर आपको वेतन मिलेगा। और अगर आप 2000 ग्रेड पे पर ही अगर आपको वेतन मिलता रहा, अगर ये बढ़ाया नहीं गया तो उस स्थिति में प्रमोशन के बाद फिर जाकर के आपको 2800 ग्रेड पे पर वेतन मिलेगा। आप सभी के प्रमोशन भी जल्दी ही देखने को मिल सकते हैं।
अब यहाँ पर देखिए बेसिक पे में आपके प्रति ईयर के हिसाब से लगभग तीन प्रतिशत की वृद्धि होती है। अगले साल से ये तीन परसेंट ये इंक्रीमेंट हो जाएगा, तो लगभग हज़ार रुपये आपका यहाँ से इंक्रीमेंट आपको देखने को मिलेगा वेतन में, बेसिक पे में। फिर उसी बेसिक पे के आधार पर डीए व अदर अलाउंसेस बनेंगे। और 2800 ग्रेड पे पर होने के बाद कम से कम 15 से लेकर के 16,000 या फिर इससे ज़्यादा तक आपको वेतन में बढ़ोतरी देखने को मिलेगा आपके वेतन में। और आप सभी को मिलना भी चाहिए जितना कार्य आप सभी कर रहे हैं। टोटल फील्ड ड्यूटी है, कितनी तरह की सरकारी योजनाएं हैं, फीडिंग है। अभी आगे देखिए लोकसभा इलेक्शन है, चुनावी ड्यूटी भी लगाई जाती है, आप लोग जानते भी होंगे। 16 अप्रैल से ये टेंटेटिवली है, तो ये चीज़ें भी बिल्कुल कंफर्म नहीं है, लेकिन 16 अप्रैल या फिर उसके बाद से लगभग ये चुनावी इलेक्शन स्टार्ट हो जाएंगे। और आप सभी जानते हैं कि उसके पहले से ही ड्यूटी लगाई जाती है। बस यहाँ पर आप सभी अपने इष्ट देव से प्रार्थना करें कि आप लोगों के लिए 2800 ग्रेड पे पर वेतन बन जाए। और जिन पुरुष स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को 2800 ग्रेड पे पर वेतन देने में दिक्कतें आ रही है, उनका भी कुछ समाधान निकले, सरकार समाधान निकाले। अब यहाँ पर देखिए जो एरियर्स वाला जो व्यय है केवल स्वास्थ्य कार्यकर्ता स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं तक ही सीमित नहीं है, जिनका प्रमोशन हो चुका है यानी स्वास्थ्य पर्यवेक्षक उनको बोला जाता है, तो अभी जो 2800 पर है फिर उनका 4200 करना पड़ेगा, तो यानी वो भी अतिरिक्त व्यय शासन सरकार के ऊपर वो भी अतिरिक्त व्यय आएगा। लेकिन इसको अतिरिक्त व्यय ना कह करके ये आप सभी को मिलना चाहिए था, जो कि नहीं दिया गया है, तो ये अब मिलना चाहिए। अब देखिए जो डीए बढ़ाया जाता है या जो बेसिक पे इंक्रीमेंट होता है आपके सेवा कार्यकाल के वजह से, सेवा कार्यकाल के हिसाब से, और डीए जो होता है महंगाई के हिसाब से, तो इस हिसाब से आपका वेतन बढ़ना चाहिए ना कि घटना चाहिए। ग्रेड पे आपका बढ़ना चाहिए ना कि घटना चाहिए। ग्रेड पे भले न बढ़े, लेकिन ग्रेड पे पर जो बेसिक पे दिया जाता है वो बेसिक पे बढ़ता है। अभी आप देखेंगे छठवां वेतन आयोग, उसमें जब सातवां जब कमीशन की रिपोर्ट आई तो फिर बेसिक पे में लगभग कितनी की वृद्धि हो गई थी, काफ़ी अच्छी खासी वृद्धि देखने को मिला था। अभी आठवें को लेकर के कोई चर्चा नहीं है, हर दस दस साल पर ये कमीशन आता रहता है। तो सबसे पहले यहाँ पर 2800 ग्रेड पे पर आप सभी का वेतन बने, इसके लिए हम सभी को मिल करके कोशिश करते रहनी होगी। और यहाँ पर हमें पूरा विश्वास है, पूरा भरोसा है कि 2800 ग्रेड पे पर ही आप सभी को वेतन मिलेगा। और यही नहीं, अगर सब कुछ ठीक रहा तो जब से आपकी ज्वाइनिंग है उस डेट से आप सभी को एरियर्स के रूप में भी जो अतिरिक्त आपको वेतन मिलना चाहिए था उसका भी भुगतान किया जाएगा। वीडियो को आप सभी शेयर कर दीजिएगा, कर सकते हैं शेयर आप सभी, ताकि सभी तक सही जानकारी पहुंच जाए। और इसमें बिल्कुल भी आप कंफ्यूज मत होइएगा कि पुराना लेटर है, लेटर भले पुराना हो लेकिन उसी के बिहाफ पर जो कुछ भी जवाब लगाया गया है वर्तमान में उसी को लेकर के ये लेटर है।
ये डेट आप सभी ने यहाँ पर देखा ही होगा, सोलह एक दो हज़ार चौबीस की डेट पड़ी है इस पर मुहर के साथ में। बशर्ते इस लेटर में, चूँकि ये पुराना लेटर है तो इसमें कहीं पर भी आप देखेंगे कि जो महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता है, आप लोग नवचयनित हो या फिर जो भी इसमें महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता है जो दो वर्षीय डिप्लोमा प्रशिक्षण प्राप्त है सेवा पूर्व, तो आपको 2000 ग्रेड पे पर वेतन क्यों दिया जा रहा है? 2800 पर आपको भी तो मिलना चाहिए, आपके लिए तो कोई समस्या है नहीं। अब इसको लेकर के हम सभी को कैसे प्रयास करना है, क्योंकि ये जो भी चीज़ें यहाँ पर जो भी ये कोर्ट वाला मैटर है उसमें सभी के लिए आदेश होना चाहिए। महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता यानी जितने भी आप लोग नवचयनित हैं बानवे बारह भर्ती में, तो आप लोगों को अट्ठाईस सौ ग्रेड पे पर वेतन मिल सकता है, मिलना चाहिए। इसको लेकर के हम लोग कैसे कोशिश कर सकते हैं, तो इस पर भी आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जैसे भी इस पर प्रयास किया जा सके सकता है उस चीज़ को लेकर के हम सभी को यहाँ पर आगे बढ़ना होगा। बाकी आप सभी अच्छे से अपनी ड्यूटी करते रहें। धन्यवाद।